जिन्दगी में हम किसी भी काम को शुरू करने से पहले कई बार सोचते हैं और क्या सोचते हैं? सोचते हैं कि हार गया तो क्या होगा? ये जो सोच है इसको कैसे बदला जाए? आज इसी पर सुनाता हूँ एक छोटी सी कहानी हाई गाईज मेरा नाम है आरजे कार्टिक ये कहानी एक स्टैंड अप कमेडियन की एक ऐसा स्टैंडआप कमेडियन जो बड़ा पॉपिलर होता जा रहा था उसके शोज के लिए भीड लगती थी, टिकेट्स के लिए मारा मारी होती थी, लोग चाहते थी कि एक बार जाकर कि सेलफी क्लिक कर वालें, एक बार जाकर कि उससे मिलने, धीरे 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 उसकी popularity बढ़ती चली जा रही थी, कहीं सारी magazines उसका interview करना चाहती थी, एक बार एक magazine को उसने appointment दी, reporter आया, और आकर कि सवाल जवाब करने लगा, जैसा कि होता है, हर interview में, सामने आले को मालूम नहीं होता है, कि उससे क्या-क्या पूछा जा सकता है, वैसे एक bouncer, इस magazine के reporter ने stand-up comedian की तरफ दे मारा, उसने बोला, कि sir, एक बात बताईए, आप ऐसा कौन सा record है, जिसे तोड़ना चाहते हैं, अब इस stand-up comedian के पास में कोई जवाब नहीं था, इसने कुछ सोचा भी नहीं था, तो इसने कहा कि भाई, ऐसा कुछ तो मैंने सोचा नहीं है, तो reporter ने कहा कि sir, कुछ तो बताईए, मतलब कुछ तो हमें लिखना होगा, कुछ तो हमें बताना हो फिर इस stand-up comedian ने काफी सोचा और बोला कि एक record है, जिसे में तोड़ना चाहता हूँ, एक minute में सबसे ज़ादा words बोलने का, reporter ने फटावट से जवाब लिख दिया, magazine चप गई, interview आ गया, काफी लोगों ने पढ़ा, news channels ने उसको देखा, तो उनको लगा news channel वालों को कि ये त बहुत बड़ी आफ़त आ गई, ये सब देख रहा है, इसको लग रहा था कि ये क्या ड्रामा चालो हो गया, तभी इसके पास में एक news channel से call आता है, और वहां से call पर का जाता है, कि सर आज शाम आठ बजे, आपको खुला challenge दिया गया है, हमारे show में आईए, और एक minute में सब से ज्यादा words बोल कर दिखाईए, इसको लग रहा था कि ये क्या मुसीबत आ गई, ये क्या किया जाए, open challenge चल रहा है, जाना तो पड़ेगा, रात आठ बजे से पहले साड़े साथ के लग भग इसके घर के बाहर news channel की गाड़ी आ गई, इसको लेने के लिए, गाड़ी में लगा कि हार गया तो क्या होगा, जैसे जैसे इसके कदम अंदर की तरफ बढ़ रहे थे, ये अपनी सोच को धीरे धीरे बदल रहा था, फिर इसने सोचा कि हार गया तो क्या होगा, क्या हो जाएगा, जादस जादा ये होगा कि लोग कहेंगे कि फाल्टू की बातें करता है इसने जबरदस्ती इतनी बड़ी फेंक दी कि मैं एक मिनिट में सबस्यादा वर्ड्स बोलने का रेकॉर्ड तोड़ दूँगा क्या होगा लोग मेरे बारे में थोड़े टाइम के लिए बुरा कह देंगे इससे जादा बुरा कुछ नहीं हो सकता ये बंदा स्टैंड अप कमेडियन स्टूडियो में पहुँचा शो शुरू होने वाला था आठ बजने वाली थी इसने एक बार फिर से सोचा और अपकी बार सोचा कि अगर जीत गया तो क्या होगा अभी जहां पहुँचा हूँ यहां से और उपर चला जाओंगा और ज्यादा पॉपिलर हो जाओंगा दुनिया मुझे जानने लगेगी शो शुरू हुआ आठ बजी एक मिनिट का चैलिंज आया और इस बंदे ने कमाल कर दिखाया सबसे जादा वर्ड्स एक मिनिट में बोल के दिखा दिये उसके बाद इसे खुद पर यकीन हुआ कि जीत गया तो क्या होगा यही सोचना जरूरी है यह चोटी सी कहानी हम सब को बहुत बड़ी बात बता दिये जिंदगी में बदलनी है तो अपनी सोच बदलिए कई बार हम यही सोचते रह जाते हैं कि हार गया तो क्या होगा और वो जो सोच रहे होते हैं धीरे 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 हम पर इतना हावी हो जाता है कि हमारे आसपास वही होने लगता है जो नेगिटिव हम सोच रहे थे लाइफ में पॉजिटिव सोचना शुरू कीजिए जीत गया तो क्या होगा जब ये फीलिंग आपके अंदर आएगी तो ऐसी कोई मन्जिल नहीं जो आप पा नहीं सकते आरजे कार्तिक वस यही कहेगा कर दिखाओ कुछ ऐसा कि दुनिया करना चाहे आपके जैसा किसी ने बड़े कमाल की बात कही है कि मांगना ही छोड़ दिया हमने वक्त से क्या पता उसके पास इनकार का भी वक्त ना हो हाई गाईज मेरे नाम है आरजे कार्तिक एक छोटी सी कहानी यह कहानी एक किसान परिवार में पैदा हुए एक लड़के की जिसके ममी आपा चाहते थे कि वो बड़ा हो करके किसान बने खेती करे लेकिन वो चाहता था कुछ और उसने एक दिन अपने ममी आपा को बताया कि मैं बड़ा हो करके सैनिक बनना चाहता हूँ तो मुझे उसके लिए आप ट्रेनिंग करवाईए, मुझे उसके लिए भीजिए उसके पापा ने का कि ठीक है मैं आपको मना नहीं करूँगा आप जाईए जाकर कि तलवार बाजी सीखिए तब जाकर कि आप सैनिक बन पाएंगे, योद्धा बन पाएंगे लड़के ने अगले ही दिन से जाकर के ट्रेनिंग करना शुरू किया जब वो शुरुआत में आप पहुँचा, क्लासिस लेने लगा तो उसे समझ में आ गया कि ये तलवार बाजी उसके लिए बनी ही नहीं दो-तिन दिन के अंदर वो हिम्मत हार गया उसे लागे अब क्या किया जाए उमन में सपना तो था, वरियर बनने का, योध्धा बनना है, सेनिक बनना है लेकिन क्या करें फिर उसे लगा कि क्यो ना आप बैक डॉर एंटरी करते हैं पीछे के राते ही जाते हैं अब पीछे का रासता क्या था उस सेना का जो सेनापती था वो इनके परिवार में किसी रिष्टेदार का दोस्त था अब इसने सोचा की क्यों ना उस रिष्टेदार तक पहुँचा जाए अपनी ममीस जाकर करके इसने अरजी लगाई कि मा प्लीज मुझे वहां तक जाने दीजिए उनसे कहिए कि हूँ मेरी मुलागात करबा दें सेनापती से आप बस आराम कीजेगा बहुत कम आप लोगं की जारुत पड़ेगी मुश्किल है कि आपकी कभी जारुत भी पड़े लड़का खुश हो गया कि चलो भी सानिक की वर्दी मिल जाएगी, काम भी नहीं करना है, युद्ध में भी नहीं जाना है, आराम करेंगे, आराम से रहेंगे, रिज़र्ट फोर्स के साथ रहेंगे, बहुत मुश्किल से कभी मौका मिलेगा युद्ध में जाने का, वो तब क तब देखेंगे, रिज़र्ट फोर्स में शामिल हो गया, साल पर साल बीथते गए, एक बार उस राज़ी पर बहुत बड़ा हमला हुआ, अब सारी फोर्स जितनी सेनाई थी, सब को युद्ध के मैदान में उतरना था, ये लड़का भी मैदान में उतरा, तलवार चलानी आने ही रही थी, इसके चक्कर में बहुत बड़ी मुश्किल हो गई, और शाम में इसे सेनापती के सामने पेश किया गया, सारे सैनिक इसको बुरी-बुरी सुनाने लगे, सेनापती ने का कि ये तो बड़ाई इंबरेसिंग मॉमेंट है, क्या किया जाए, मैंने तो खुद पती से मैंने अरजी लगाई थी, तो सैनिक बना था, रिजर्ट फोर्स में था, काश मेरी बाते एक बार यहां के राजा से हो जाए, फिर तो कमाली हो जाएगा, साल पर साल बीटते गए, महल के सामने खड़ा वा और पहरेदारी करता रहा, लेकिन कभी भी राजा से मुला लाकि आपको ठंड नहीं लग रही, तो उस पहरेदार ने का कि मुझे बड़ी ठंड लग रही, लेकिन क्या करूं साब, सालों से इसी वर्दी में सरदी बिताता रहा हूं, राजा ने वादा कर दिया, कि आप चिंता मत कीजिए, भी मैं अंदर जाता हूं, वहां से आपके पड़ी हूई थी और लाश के पास में मिट्टी पर उंगली से कुछ लिखा हूआ था, वहां लिखा हूआ था कि राजा साहब मैं सालों से सरदी में राद बिताते चला आ रहा था, लेकिन कल रात में आपने कंबल का वादा किया, और उस वादे के चक्कर में मुझे ज्या कर देते हैं, सहारे लेना बंद कीजिए, खुद की ताकत को आजमाना शुरू कीजिए, तभी आप कमाल कर पाएंगे। मेरे आसपास ऐसा है, जिसने मेरा रास्ता रोक रखा है। मेरे आज वो हमें छोड़ कर चले गए हैं। आफिस के कॉन्फरिंस हौल में अंतिम संसकार की क्रिया शुरू होगी, फ्यूनरल के लिए ले जाएं, उससे पहले आप अंतिम दर्शन कर सकते हैं, वहाँ डेड बॉड़ी रखी हुई है। ऐसा करके पूरा उस पर लिखाव थे कि कौन है जिसने हमारा रास्ता रोक रखा था, जो यहाँ से चला गया, हमें छोड़ करके चला गया। सारे एंप्लॉईज ने विए चेक करने की कोशिश की कि जल्द से जल्द मालूम चल जाए। लेकिन आफिस में तयारी कुछ इस तरीके से की गई थी, कि एक बार ज थे, तो उनके चेहरे पर उदासी थी, घमगीन थे, ऐसा लग रहा था कि उन्हें कोई बहुत बड़ा जटका लगा है। उसी आफिस में एक बंदा ऐसा था, जो दिन भर इस बात से परिशान रहता था कि मेरा काम फलाना की वज़े से नहीं हो पाता, उसकी वज़े से नही उपाता, वो बड़ा खुश हो रहा था, उसे लग रहा था कि चलो यार, कोई तो गया जिसने मेरा रास्ता रोक रखा था, उसकी बारी आई, वो कॉन्फरिंस हॉल में गया, अंदर जाकर कि देखता है कि एक कॉफिन रखा हुआ था, वो गया जाकर कि कॉफिन को उठाया, जैसे उसने ढकन खुला, वो शौक डरह गया, वहां अंदर कोई भी बॉड़ी नहीं थी, उस कॉफिन में मिरर लगा हुआ था, और उस मिरर के पास में एक कागस चिपका हुआ था, उस लेटर पर लिखा था, कि जिन्दगी में आप ही हैं, जिसने आपका रास्ता रोक आपको अपनी उन कमजोरियों को पहचानने की जरूरत है, ये पढ़ने के बाद वो व्यक्ति शर्म से लाल हो गया, उसे उस दिन समझ में आया कि वो दिन भर जो कमिया निकालता रहता था, आखिर में कमी तो उसी में थी, चोटी सी कहानी बहुत बड़ी बात सिखाती है, उस कमी को ढूनना शुरू कीजिए, ना कि आप दिन भर ये कहते रहें कि हमारे ओफिस में माहौल सही नहीं है, मैं पढ़ाई नहीं कर पता क्योंकि घर का माहौल ठीक नहीं है, घर में शोर मचता रहता है, ओफिस का माहौल ठीक तब होगा जब आप अंदर से ठीक होंगे, अपने आपको तैयार करेंगे, जिन्दगी में इनसान हमेशा अंदर की कमजोरियों से हारता है, इसलिए खुद को तैयार कीजिए और आसपास के माहौल को दोश देना बंद कीजिए, क्योंकि वो आप ही हैं जिसने अपना रास्ता रोक रखा है, अर जिक आर्थिक बस यह होने के लिए मोम को भी पिघलना पड़ता है, हाई गाईज मेरा नाम है आरजे कार्तिक, एक छोटी सी कहानी, यह कहानी है राजा विक्रम की, राजा विक्रम को अपने राज्य में उत्राधिकारी का चुनाव करना था, बड़ा आसान होता अगर उनके बच्चे कम होते, ल करना राजा को भी सभी बच्चों से बराबर प्यार था, राजी ने एक बड़ सुझाव दिया, कि क्यो ना हम राज्य के टुकड़े कर दे, सब बच्चों में बराबर हिस्सा बांट दे, राजा नी का कि ये तरीका अच्छा नहीं होगा। हम प्रजा को अपने अपने हाल पर नहीं छोड़ सकते हमें किसी एक को राजा चुनना होगा किसी एक को राजा बनाना होगा और तुम चिंता मत करो मैं कुछ ने कुछ ऐसा करूंगा कि इन सब में से जो सरवश्रेष्ट है वो सामने निकल करके आ जाएगा राणी ने का ठीक है फिर आपकी मर्जी आपको ज जुनाओ कर लिया जाएगा अब प्रजा चक्कर में पड़ गई कि कोई प्रतियोगीता तो रखी नहीं है सिर्फ भोज रख दिया है अब खाना खाने से कैसे पता चलेगा कि कौन सा राजकुमार अच्छा है लेकिन राजा ने शायद कुछ और सोच रखा था वो शाम आई थे कि अचानक से वहां बहुत सारे शिकारी कुत्ते आ गए अब राजकुमारों में हल चल मच गई वो इधर उधर भागने लगे तितर बितर हो गए कुछ डर करके भाग गए कुछ शिकारी कुत्तों का शिकार करने के लिए निकल पड़े कुल मिलाकर कि युद्ध सा कि आज शाम में दर्बार लगेगा और भरे दर्बार में घोशना की जाएगी कि राज जी का राजा कौन होगा। जनता को समझ नहीं आ रहा था कि राजा साब ने उत्तराधीकारी चुन कैसे लिया है कहां से इन्होंने चुनाव कर लिया है क्योंकि खाना तो हुआ नहीं चुनाव हुआ नहीं कौन सी प्रतियोगिता थी जिससे परिणाम निकलाया है। खेर शाम का वक्त आया दर्बार सच चुका था मंतरी बैठे वे थे जनता आकर के दर्बार में बैठ गई थी हर कोई इंतजार कर रहा था उस अनाउंस्मेंट का जब मालूम चलने वाला था कि क्या तरीका है पिताजी। कल आपने देखा होगा जब हम खाना खाने के लिए बैठे बहुत शुरू होने वाला था तब ही अचानक से शिकारी कुत्ते आ गए। हमारे पहरेदार इतने निकम में हो गए हैं कि वो शिकारी कुत्तों को रोक नहीं पाए। हमें खुद जा कि हाँ पिताजी मैंने कल भोजन खाया बहुती कमाल का भोजन था बहुती स्वादिश्ट भोजन था बहुत अच्छे पक्वान बने थे खाना खाने में आनंदा आ गया मज़ा आ गया इससे बढ़िया भोजन नहीं हो सकता था। हर कोई वहाँ पर अचम्मे में पढ़ गय थी थी मैं खाना खाने के लिए बैठा अचानक से शिकारी कुत्ते आ गये सारे राजकुमार भाग गये मैं वहीं बैठा रहा मैं अपना खाना खाता रहा जैसे ही कोई शिकारी कुत्ता मेरी तरफ आता मैं एक थाली उठाता और उसके सामने खाली कर देता निन्यानवे था आप सुना तो दरबार में तालियां वजने लगी और राजा ने अनॉंस्मेंट की कि अब यही आपके अगले राजा होंगे। आपको सल्यूशन जरूर मिलेगा। अर्जेकार्तिक बस यही कहेगा कर दिखाओ कुछ ऐसा कि दुनिया करना चाहे आपके जैसा। हरिवान शराय बच्चन साब एक बात कहा करते थे और इसी बात को बच्चन साब अमिताब बच्चन साब कई बार रिपीट करते हैं। कि मन का हो तो अच्छा और मन का ना हो तो बहुत ज्यादा अच्छा। क्योंकि जब आपके हमारे मन का नहीं होता तो उपर वाले के मन का होता है। और वो कभी किसी का बुरा नहीं करते। हाई गाईज मेरा नाम है आरजे कार्टेक एक छोटी सी कहानी इसी बात पर एक कहानी एक ऐसे व्यक्ति की जो गाउं से शहर आया था नौकरी के लिए लगातार इंटर्व्यूस दे रहा था लेकिन उसका सिलेक्शन नहीं हो रहा था उसे लग रहा था कि अब वापस गाउं चले जाना चाहिए एक आखरी मौका उसके पास बचा था एक आखरी इंटर्व्यू बाकी था वो कंपनी में पहुंचा लंबी लाइन थी उसका नंबर आया उसे सवाल जवाब किये गए काफी सारे सवाल जवाब के बाद उसे लगा कि अब उसका सिलेक्शन हो जाएगा उसने सभी सवालों के सही जवाब दी है तब ही इंटर्व्यूर ने पूछा कि आपकी इमेल आईडी क्या है इस व्यक्ति के पास में अपनी कोई इमेल आईडी नहीं थी इसने कहा कि मेरे पास कोई इमेल आईडी नहीं है इसे महां से रिजेक्ट करके भीज़ दिया गया इसे कहा गया कि आपके पास इमेल आईडी नहीं है और आप यहां जॉब करना चाहते है उस कमपनी से बाहर निकला तो दर्वाजे पर खड़ा होकर कि सोचने लगा कि क्या किया जाए लगातार मुझे फेलियर मिल रहा है लगातार मुझे निराशा हाथ लग रही है कोई भी व्यक्ति वहां होता उसके दिमाग में 40-50 उल्टे ख्याल आते इसके दिमाग में भी ख्याल आने ही वाले थे कि अचानक से इसका हाथ अपनी पॉकिट की तरफ गया इसने देखा कि इसके पास में 100 रुपे का एक नोट रखा था ये व्यक्ति वहां से सीधा चला गया सूप मार्केट वहां जाकर के टमाटर खरीदे और उसी शहर के कॉलनी में जाकर ये टमाटर बेचना शुरू किया शाम तक इसके सारे टमाटर बिक चुके थे 120 रुपे इसकी जेब में थे अगले दिन फिर से इसने ऐसा ही किया 120 रुपियों से टमाटर खरीदे फिर से बेचना शुरू किया शाम तक डीड़ सो रोपे ये कमा चुका था इस तरीके से रोजाना पैसे बढ़ते गए बचत होने लगी धीरे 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 साल दो साल के अंदर इसने पनी चोटी सी दुकान खोल ली चार पांच साल के अंदर बिजनस इतना ग्रोव कर गया कि अपना खुद का एक चोटा सा सूपरमार्केट खोल लीए काफी सालों तक यही बिजनस करता रहा धीरे धीरे उस शेहर में इसका एक बहुत बड़ा सूपरमार्केट कुल चुका था हर किसी को लगता था कि ताजी सबजीयां चाहिए अच्छी सबजियां चाहिए तो इन ही के सूपर मारकेट में जाना होगा एक दिन ही बैठा हुआ था इसको ख्याल आया कि क्यों न इतने बड़े बिजनस का इंशॉरंस करवाया जाए इतना बड़ा बिजनस खुल चुका है इसका इंशॉरंस करवाना बहुत जरूरी है इसने एक इंशॉरंस एजन्ट को कॉल किया और कहा कि आप आईए मुझे अपने बिजनस का इंशॉरंस करवाना है वो एजेंट वहाँ पहुंचा वहाँ पहुंचकर कि सारी जानकारी लेने लगा फॉर्म फिल अप करने लगा और आखरी में पूछता है कि सर आपकी इमेल आइडी क्या है तो यह जो बिजनसमेन था जो कि इतना बड़ा व्यापारी बन चुका था सबजियों के इतना बड़ा सूपर मारकेट था इसने कहा कि मेरे भाई मेरी कोई इमेल आइडी नहीं है अगर मेरी इमेल आइडी होती तो आज तुम यहां बैठकर के मेरे सूपर मारकेट का इंशॉरंस नहीं कर रहे होते insurance agent को ये बात समझ में नहीं आई क्योंकि उसे पुरानी कहानी मालूम नहीं थी लेकिन आपको समझ में आई होगी कई बार हमारे मन का नहीं होता है जब आपके मन का ना हो तो इंतजार कीजिए उपर वाले के मन का जरूर होगा और कोशिश कीजिए कई सारे रास्ते आपके आसपास खुले हैं उनमें से सबसे अच्छा रास्ता चुनिए और उस पर चल कर दिखाईए कर दिखाओ कुछ ऐसा कि दुनिया करना चाहे आपके जैसा किसी ने बड़े कमाल की बात कहिए कि खुद को खुश रखने के तरीके ढूंड है क्योंकि तकलीफें तो आपको ढूंड ही रही है हाई गैस मेरा नाम है आरजे कार्टे के एक छोटी सी कहानी ये कहानी एक बोढ़ी अमा की जिनकी फैमिली में अब कोई नहीं बचा था जिस फ्लैट में और रहती थी उसकी एमाई चुकाना भी भी बाकी था लोन चल रहा था फैमिली कंडिशन्स खराब थी एकनॉमिक कंडिशन्स खराब थी और इस वज़े से कुछ महीने ऐसे भी थे जिनमें उनके पास एमाई चुकाने के लिए पैसे नहीं थे उस बिल्डिंग के ओनर ने नोटिस दे दिया कि आपको अब ये फ्लैट खाली करना होगा क्योंकि हम ऐसे व्यक्ति को यहां नहीं रख सकते जिनके पास में पैसा भी नहीं है उसने दो-तिन बार नोटिस दिया और फाइनली सिक्यॉरिटी गार्ड्स को बला लिया उनमा का सामान बाहर फेंकने की तैयारी हो रही थी वो फूट फूट करके रो रही थी उन्हें समय नहीं आ रहा था कि क्या हो रहा है उनकी लाइफ में तभी अचानक से उस सीन में एक ऐसे बंदे के एंट्री होती है जो कि सब कुछ पलट देता है सूटेड बूटेड बंदा आता है और आकर के सिक्यॉरिटी गार्ड्स को पेपर दिखाता है सिक्यॉरिटी गार्ड्स वहां से चले जाते हैं अमाप पूछती हैं कि आप कौन है और कहां से उपर वाला बनकर मेरी लाइफ में आए हैं तो वो बंदा बताता है कि माँ आप शायद भूल गई लेकिन मैं आपको कभी नहीं भूल सकता ये फ्लैट मैंने अपने नाम किया है और उसके बाद फिर से आपके नाम कर दिया है क्योंकि आप आज से 30 साल पहले मेरी लाइफ में उपर वाला बनकर आई थी आपको शायद याद नहीं होगा आप और आपके पती एक बार माकिट में कुछ शॉपिंग करने के बाद में बाहर निकले थे एक मॉल से और बाहर फुट पात पर मैं पड़ा हुआ था गंदे कपड़े थे भीक मांग रहा था जैसे बाकी भीकारियों को डाट कर भगा दिया जाता है जड़क दिया जाता है वैसे ही आपके पती ने मुझे मना कर दिया था कहा था दूर जाकर के बैट जाओ लेकिन आपका दिल पिगला और आपने मेरी मदद की आपके पती तो थोड़ा आगे बढ़ गए लेकिन आप वहीं रुकी रही आपने पर्स में से जितना कैश था निकाल करके मुझे दे दिया और साथ में एक लॉकिट दिया और कहा कि इसे हमेशा पहनना ये तुम्हारा लकी चाम रहेगा उस दिन में आपका सिर्फ शुक्रिया अदा कर सका और मैंने जाते जाते आपका नाम पूछ लिया था वो नाम मैं कभी नहीं भूल सकता आप तो उस वक्त मेरी मदद करके चली गई लेकिन आपने जो पैसे मुझे दिये थे मैंने उनका सही इस्तिमाल किया मैंने पढ़ाई करना शुरू किया अपने आपकी जिन्दगी को समारना शुरू किया इन 30 सालों में काफी कुछ मेरे साथ हुआ मैंने बहुत सारी पढ़ाई की बहुत सारी तयारी की धीरे धीरे मैं इस लायक बन गया कि अपना बिजनस शुरू कर दिया आज रियल एस्टेट सेक्टर में एक बहुत बड़ा बिजनसमेन बन गया हूँ कल मेरे आफिस में लैपटॉप पर एक फाइल खुली हुई थी जिसमें उन लोगों के नाम थे जिनके फ्लैट्स खाली करवाए जाने थे अचानक से वो नाम मुझे दिखा जिसने मेरी जिन्दगी बदल दी आपके बारे में सारी डीटेल्स निकल वाई और यहां पहुँच गया फटावट से फ्लैट खरीदा और यह फ्लैट फिर से आपके नाम कर दिया आपने मेरी जिन्दगी समारी थी मैं नहीं चाहता कि अब इस उम्र में आपकी कोई जिन्दगी बरबाद करे यह लोकिट जो कि आपने मुझे उस वक्त दिया था यह लकी चाम वाला लोकिट अब मैं आपको दे रहा हूँ आप हमेशा मुसकराएं मा मेरी बस यही आपके लिए कामना है चोटी सी कहानी बहुत बड़ी बात सिखाती है जिन्दगी में दुआएं कमाईएं क्योंकि पैसा तो हर कोई कमाता है जब आप दुआएं कमाएंगे तो पैसा अपने आप बढ़ता चला जाएगा आप खुद समझ नी पाएंगे इतनी कृपा आपकी लाइफ में अचानक आने लगेगी लाइफ में गुड विशिज का होना बहुत ज़्यादा जरूरी है और याद रखना ग्यान सब के पास है बाटनी हो तो मुसकान बाटियेगा कर दिखाओ कुछ ऐसा कि दुनिया करना चाहे आपके जैसा किसी ने बड़े कमाल की बात कही है कि काश जिन्दगी में समस्याएं भी वाट्सेप स्टेटस की तरह होती जो 24 गंटे में खुद बखुद डिलीट हो जाती हाई गाईज मेरा नाम है आर जे कार्थिक एक छोटी सी कहानी एक कहानी गरी परिवार में रह रहे बच्चे की जिसकी फैमिली में खाने पिने के लाले थे जिसकी परिवार में बहुत कम पैसा था एक दिन पिता जी ने इस बच्चे को बुला और कहा कि बटा एक काम करना ये पुरानी सी टी-शिर्ट है इसको आज मारकेट में जाकर के बेच करके आना क्या लगता आपको कितने की होगी उस बच्चे ने टी-शिर्ट को देखा और बुला कि एक डॉलर की होगी तो पापा ने कहा बेटा आपको आज इसे दो डॉलर में बेच करके आना है लड़के कोई समझ नहीं है कि पापा ने एक कौन सा टास्क दिया फिर उसे याद आए कि उसके फैमिली कंडिशन्स बहुत खराब थी तो उसने सोचा कि फैमिली की मदद करने का इससे बढ़िया मौका नहीं मिलेगा वो लड़का बाहर जा चुका था आसपास डूनने लगा किसको बेचूं किसको बेचूं फिर उसे लगा कि टी-शिर्ट तो वाकिए में बहुत गंदी है इसको दो डॉलर में तो कोई नहीं खरीदेगा वो लड़का वपस घर में आया घर में जो पुराने कपड़े रखे थे उसके नीचे उस टी-शिर्ट को रख दिया उनके घर में आयन तो थी नी प्रेस करने का इससे बढ़िया तरीका नहीं था वो टी-शिर्ट थोड़ी सी ठीक हो गई उसकी सलबटे मिट गई अब वो टी-शिर्ट को लेकर के स्टेशन पहुंच गया वहां जाकर के बेचने की कोशिश करने लगा शाम तक फाइनली वो टी-शिर्ट बिग गई दो डॉलर में बेच दी घर आया पापा को आकर के दो डॉलर दिये लड़के को लगा कि पापा खुश होंगे लेकिन पापा ने कोई रियाक्शन नहीं दिया पापा चुप रहे अगले दिन पापा ने फिर से एक पुरानी टी-शिर्ट निकाली और इस लड़के से का कि बेटा आज आपको फिर से ये टी-शिर्ट बेचने के लिए जाना है और आज दो डॉलर में नहीं बलकि बीस डॉलर में ये एक डॉलर वाली टीशर्ट बेचकर आनी है आप इने बताय था कि एक डॉलर किए अभी एक डॉलर वाली टीशर्ट आप बीस डॉलर में बेचकर क्वैंगे लड़के को अपकी वार तो कुछ समझ में नी आ रहा था पूरा ब्लैंक था उसे समझी नहीं आए था क्या करना है फाइनली उसने फिर से अपना दिमाग लगाया तो उसको लगा कि एक काम करता हूँ उसके घर में एक पुराना मिकी माउस का स्टीकर रखा था उसने उस टीशर्ट पर उस मिकी माउस के स्टीकर को चिपका दिया वो टीशर्ट अब मिकी माउस वाली बन गई थी वो लड़का उस टीशर्ट को ले करके गया और एक बड़े से स्कूल के सामने खड़ा हो गया जहां पर अमीरों के बच्चे पढ़ा करते थे स्कूल की छुटी हुई, सारे बच्चे बाहर निकले, उनके ममे आपउने लेने के लिए आये हुए थे उन्में से एक बच्चे की नजर पड़ी इस टीशिट पर, जिस पर मिकी माउस बना था उस बच्चे ने अपने पापा से जिद की कि पापा मुझे वो टीशिट चाहिए पापा ने देखा कि एक छोटा सा बच्चा टीशिट बेचने के लिए खड़ा हुआ है वो आये उन्होंने देखा कि टीशिट बड़ी अच्ची थी, मिकी माउस का स्टीकर था, बड़ी क्रियेटिविटी दिखाई गई थी तो बड़े खुश हुए उन्होंने 20 डॉलर भी दिये और साथ में 5 डॉलर की टिप दी कि बिटा ये आप के लिए अब वो एक डॉलर की टीशिट ये लड़का 25 डॉलर में बेच चुका था इसे लग रहा था कि आज तो पापा बहुत ज़्यादा खुश होगी ये पहुँचा घर पर जाकर कि पापा बताया कि पापा एक डॉलर वाली टीशिट आज 25 डॉलर में बेच दी है पापा ने कोई रियक्शन नहीं दिया ना खुश हुए ना दुखी हुए चुप रहे अगले दिन फिर से उन्होंने एक पुरानी टीशिट निकाली वही एक डॉलर वाली टीशिट और बच्चे से का कि बेटा आज आपको इस टीशिट को 200 डॉलर में बेच करके आना है और मुझे पूरी उमीद है कि आप ये करके दिखाऊगी लड़के के पसीने छूट गे उसे समझने आ रहा था कि पापा कौन सा टास्क दे रहे है रोजाना मुझे से कह रहे हैं कि जाओ इतने में बेच करके आओ इतने में बेच करके आओ फिर उसे अपनी फैमिली कंडिशन से आदा है उसे लगा कि हमारे परिवार में वाकी पैसे की जरूत है मुझे फैमिली की मदद करनी होगी जब मैं एक डॉलर की टी-शिट को 25 में बेच सकता हूँ तो 200 में भी बेच सकता हूँ लड़का बाहर बाजार में निकला और आसपास देखने लगा उसके नजर पड़ी उनके शहर में एक बड़ी अक्ट्रिस आने वाली थी एक स्टोर के इनॉग्रेशन के लिए कॉंप्लिमेंट दे रहा है तो उन्होंने उस बच्चे को आगे बुला लिया उस बच्चे के पास में एक टी-शिट थी उसने कहा कि मैम क्या आपका आटोग्राफ इस पर मिलेगा उस एक्ट्रिस ने उस पर अपने साइन कर दिये उसके बाद वो लड़का वहाँ पर खड़ा ओकर के टी-शिट बेचने लगा कि बताईए आप मेंसे किसको चाहिए वो दो सो डॉलर का टागिट लेकर के गया था वो टी-शिट उसने धाई सो डॉलर में बेच दी उस टी-शिट के मुँ मांगे दाम उसे उस दिन मिल गए वापस घर गया पापा हो कहा कि पापा आपने तो दो सो डॉलर की बात की थी धाई सो डॉलर में टी-शिट पेच करके आ गया ये लड़का और कोई नहीं बलकि अमेरिका का मशूर बास्केट बॉल प्लेयर माइकल जॉर्डन था छोटी सी कहानी बहुत बड़ी बात सिखाती है जिन्दगी में समस्याइं चाहे कितनी भी बड़ी आ जाएं आप हर समस्या का पार पा सकते हैं आप हर समस्या से जीत सकते हैं इसलिए आपसे कहता हूँ कर दिखाओ कुछ ऐसा कि दुनिया करना चाहे आपके जैसा। किसी ने बड़े कमाल की बात कहिए कि जिस दिन आपने अपनी सोच बड़ी कर ली, उस दिन बड़े बड़े लोगों के दिमाग में आप आना शुरू हो जाएंगे। आप खुद बखुद एक बड़े आदमी बन जाएंगे। पुटेट बुटेट बंदा बैठा हुआ था, इसले लागा कि ये अमीर आदमी है, इससे अगर भीक मिल गई तो कम नहीं मिलेगी, अच्छी खासी मिलेगी, फिर मुझे दूसरे कोच में जाकर कि भीक मांगने की जरूत नहीं पड़ेगी। उसके पास गया और जाकर कि अक्टिंग करने लगा, भीक मांगने लगा, अपनी आवाज को बदल बदल करके अपना सारा दर्द निकालने लगा, लेकिन वो जो बंदा बैठावा था, सूटेट बूटेट आदमी उसने डांट दिया, उसने बोला कि आप ये मेरे सामने ना हो सकता है, मेरी आउकात किया है कि मैं आपको बदले में कुछ दे दूँ, तो जो वो सूटेट बूटेट बंदा था, उसने कहा कि जब आप मुझे कुछ नहीं दे सकते, तो मुझसे कुछ लेने की उमीद भी मत रखिये, आप चले जाएए, आपको मेरे पास से एक रुप और सोचता रहा कि यार ये क्या बात बूल दी, कि तुम्हें भी मुझे कुछ देना होगा, भिकारी को समझ नहीं आया, जिस स्टेशन के बाहर रहता था उस स्टेशन पर उत्रा, और बाहर आकर कि आसपास देखने लगा कि ऐसा क्या है, जब कोई मुझे भीक दे तो मैं उ उस दिन से उस व्यक्ती ने उस भीकारी ने एक नई आदत डाली, जब भी वो भीक मांगता अगर उसे भीक में पैसे मिलते, तो वो सामने वाले को एक फूल देता, सामने वाले को बड़ा अच्छा लगता कि यार ये पहला भीकारी है, जो भीक देने के बदले में कुछ न आई साब, आज तो आपको भीक देनी ही पड़ेगी, आज तो आपको मुझे पैसे देने ही पड़ेंगे क्योंकि मेरे पास में आपको देने के लिए कुछ है, अब उस अमीर व्यक्ती ने सूटेट बूटेट बंदे ने सोचा कि यार इसके पास में मुझे देनी के लिए क बात का और ध्यान रखना, बात ये है कि अब तुम अपनी सोच को बड़ा करो, क्यों नहीं तुम व्यापारी बन जाते, क्यों नहीं तुम बड़े बिजनसमेन बन सकते हो, तुम बड़ा काम कर सकते हो, अपनी सोच को बदलने के बारे में सोचना, भिकारी को फिर से वो से एनरजी मिली वो जोर से चिलाया कि मैं बहुत बड़ा व्यापारी हूँ और उसके बाद से उस दिन से उसने भीक मांगना छोड़ दिया भूलों का बिजनस करने लगा छोटा छोटा काम चलने लगा धीरे धीरे दुकान बड़ी होने लगी एक दिन ऐसा आया कि वो बहुत बड़ा बिजनसमेन बन गया रेलवे स्टेशन पर इस तरफ से एक सूटेट बूटेट बंदा आ रहा था इस तरफ से ये भिकारी जो कि अब बड़ा आद में बन चुका था जा रहा था वही व्यक्ति इस से फिर से टकराया जिसने इसे काफी कुछ सिखाया था उसको जाक बड़ी बार जब मैं आपसे मिला था तो आपने मुझे सिखाया था कि सोच बड़ी करना क्या होता है छोटी सी कहानी बहुत बड़ी बात सिखाती है जिस दिन आपने अपनी सोच बड़ी कर ली आप बहुत बड़े व्यक्ति बन जाएंगे सारा खेल सोच का है अपनी सोच किसी ने बड़े कमाल की बात कही है कि वक्त की सबसे खुबसूरत बात ये है कि अच्छा चल रहा हो या बुरा चल रहा हो वक्त बड़ी जल्दी कट जाता है हाई गाईज मेरा नाम है आरजे कार्तिक आज सुनाता हूँ आपको वक्त पर एक छोटी सी कहानी ये कहानी है एक राजा की एक ऐसा राजा जिसने हर युद्ध में जीत हासिल की थी चोटे छोटे छोटे राज्यों को हरा करके अपने राज्य का विस्तार करता जा रहा था अ तो मैं हर युद्ध में जीत हासिल करूँगा एक दिन अपने कुछ चैनिकों के साथ में घूमने के लिए निकला हुआ था तब ही उसे एक बाबा जी दिखाई दिये बाबा जी के पास गया जाकर के बाबा जी को प्रणाम किया बाबा जी ने कहा कि बेटा हम तुमसे खुश हैं तुम्हे कुछ देना चाहते हैं राजा ने कहा हाजी हाजी बताईए आप क्या देना चाहते हैं तो बाबा जी ने उस राजा को एक ताबीज दिया और कहा कि इसे अपने गले में पहन लेना इस तावीज में एक मंत रहे, इस तावीज को तब खुलना जब तुम सबसे ज़्यादा मुश्किल में हो, जब तुमें लगे कि तुम्हारी आँखों के सामने अंधिरा है, अब तुम्हारी जिन्दगी खत्म होने वाली है, तब तुम ये तावीज खुलना, राजा ने कहा जो आग गया, मन ही मन राजा सोच रहा था कि बाबा जी कहां तावीज के चक्कर में पड़े हैं, मैं ऐसा राजा बन चुका हूँ, जिसे कोई हरा नहीं सकता, जिसे सिर्फ और सिर्फ जीत हासिल होगी, आस पड़ोस के जितने राजी के राजा थे, वो मनी मन सोच रहे थे क्या किया जाए, कैसे इस पर अटैक किया जाए, कैसे इसको हराया जाए, सब ही राजाओं ने मिलकर के प्लानिंग बनाई कि क्यो ना सब साथ मिलकर के एक युद्ध में आते हैं, सारे राजाओं की सेना जब सामने आई, जब विशाल सेना ने आकरमन किया, तो ये राजा घबरा गया, हारने की कगार पर पहुँच गया, युद्ध भूमी से डरता हुआ, भागता हुआ, जंगल में निकल गया, रास्ता भटक चुका था, इसे लगा था कि अब सब कुछ खत्म हो गया है, ये राजा वहां चुपने के लिए जगे ढूनने लगा, तभी इसे वहां पर एक गुफा दिखाई दी, गुफा में जाकर के बैठ गया, छिप गया, और इंतजार करने लगा कि कुछ अच्छा हो जाए, इसकी सांसे उपर नीचे हो रही थी, दिल धक धक कर रहादे से लग रहा था कि इसका अंतिम समय आने वाला है, ये घबराय हुआ था, कि अच प्रश्मन देश के सैनिक, उनके घोडे अब इसकी गुफा की तरफ आने है, अचानक से इसे लगा कि जैसे सब कुछ खत्म हो गया है, अचानक से इसने महसूस किया कि इसकी आँखों के सामने अंधेरा है, इसकी मृत्य होने वाली है, इसको सैनिक पकड़कर के लिए जाए पासी दे देंगे, इसका राजपाट तुछिनी गया है, अब जिन्दगी भी चली जाएगी, ये राजा निराशा की तरफ जाता जा रहा था, तब ही इससे अचानक याद आया है कि उन बाबाजी ने एक ताबीज दिया था, जो गले में पहना हुआ था, फटा-फट से इ ये भी कट जाएगा, मंत्र था, ये भी कट जाएगा, राजा ने एक सुकून की सांस ली, राहत की सांस ली, एक बार फिर से उपर वाले का धन्यवाद किया कि भगवान आपका धन्यवाद आपने मुझे जिन्दा तो रखा, है उपर वाले आपका शुक्रिया, राजा ने एकदम से महसूस करना शुरू किया कि उसके अंदर positivity आ गई है उसे ओ जो घोड़े के टापों के आवास सुनाई दे रहे थी वो भी अब दूर जाने लगी थोड़ी देर बाद वो घोड़े के टापों के आवास सुनाई देना बंध हो गई राजा धीरे से उस गुफा से बाहर निकला जंगल में कुछ दिन रहा वहाँ फिर से अपनी सेना बनाई फिर से उस राज्जी पर आकर्मन किया जो उसका खुद का था जिसे किईने हथिया लिया था और उस राज्जी पर फिर से अपना झंड़ा कायम किया चोटी सी कहानी बहुत बड़ी बात सिकाती है जिन्दगी में घबराईए का मत क्योंकि अच्छा चल रहा हो या बुरा चल रहा हो ये भी कट जाएगा बड़े से बड़े संकट टल जाएंगे अगर आप चैंपियन हैं चैंपियन की तरह सोचते हैं तो आप चैंपियन ही बने रहेंगे आप अपनी सोच को बस बुलंद रखिए और चैंपियन बनने का सिर्फ एक रास्ता है हार्ड वर्क और उसके साथ स्मार्ट वर्क आरजे कार्तिक फिर से कहेगा कर दिखाओ कुछ ऐसा कि दुनिया करना चाहे आपके जैसा किसी ने बड़े कमाल की बात कही है कि जिन्दगी में जो भी होता है अच्छे के लिए होता है हाई गैज मेरे नाम है आरजे कार्तिक ये कहानी है अकबर और बीरबल की आपने बड़े सारे उनके किस्से सुने होंगे लेकिन ये वाला मज़ेदार है एक बार बात्ष्याकबर को लगा कि क्यों ना बेगम के लिए सेब काटा जाए तो उन्होंने चाकू मंगवाया आपल मंगवाया अब उनको चाकू चलाने के आदद तो थी नहीं कभी उन्होंने कोई सबजी नहीं काटी थी बीरबल खड़ावा था क्योंकि जहां अकबर होते थे वहां बीरबल होता था तो बीरबल ने कहा कि जहां पना आप इतना क्यों दर्द में है याद रखो जिन्दगी में जो भी होता है अच्छे के लिए होता है बादशाह को गुस्सा आ गया उन्होंने बोला कि ये क्या मुर्खता है यहां मुझे चोट लगी है और तुम अपना ग्यान देने से पीछे नहीं रह रहे तुम यहां भी अपना ग्यान दे रहे हो यहां भी तुम कह रहे हो कि जो होता है अच्छे के लिए होता है बादशाह इतने गुच्से में थे कि उन्होंने बीरबल को कारागार में डालने के लिए क्या दिया सैनिकों से काया कि इनकों ले जाकर कारागार में डाल दो मुझे इनकी शकल नहीं देखनी मुझे ऐसे व्यक्ति से बात नहीं करनी जब मैं दर्द में हूँ तो ये मुझे कह रहा है कि जो होता है अच्छे के लिए होता है इस बात को कई महीने बीद गए एक बार बादशाह अकबर अपने कुछ सैनिकों के साथ में जंगल में शिकार करने गए शिकार का पीछा करते करते कब वो सैनिकों से बिछड़ गए उन्हें खुद समझ नहीं आया वो शिकार करते करते जंगल में अकेले चले जा रहे थे तब ही उन्हें वहाँ कबीले वालों ने पकड़ लिया और जब कबीले वालों ने पकड़ लिया तो उन्हें बताया कि मैं बादशाह हूँ, जहां पना हूँ तो उन्होंने काया कि होंगे अपने घर के, यहां पर आपको यहां पनानी है, यहां हमारा हुकम चलता है, आपको हमारे साथ चलना होगा जब यह वहाँ पहुंचे तो जाकर कि देखते हैं कि कबीले वालों ने बली चड़ाने की तैयारी कर रखी थी इन्हें समझ नहीं आ रहा था कि यह क्या होने वाला है, जहां पना की बली दी जाएगी, यह बोलते रहे लेकिन इनकी किसी ने नहीं सुनी जब बली चड़ाने की तैयारी होने लगी, तब कबीले वालों में से एक ने देखा कि इनके अंगूठे में चोट लगी हुई थी तो उसने अपने बाकी साथियों से का कि यह तो खंडित है, इसकी तो बली नहीं चड़ाई जा सकती, इसको तो पहले से चोट लगी हुई है कबीले वालों ने बादशाह अकबर को वहां से रवाना कर दिया, वहां से छोड़ दिया जब यह वापस अपने राजमहल की तरफ आ रहे थे, तो सोच रहे थे कि बीरबल ने जो कहा था वो बिलकुल ठीक कहा था, जिन्दगी में जो होता है, वो अच्छे के लिए होता है एगर चोट नहीं लगी होती, तो मेरी यहां पर बली चड़ जाती, लेकिन इनके दिमाग में अब दूसरी बात चलने लगी, कि चलो मेरे साथ में तो यह हुआ, मेरे साथ में तो अच्छा हुआ, लेकिन बीरबल के साथ क्या हुआ, उसको तुमें ने वहां कारागार में जहांपना मेरे साथ तो सबसे अच्छा हुआ क्योंकि जहां आप जाते हैं वहां मैं आपके साथ जाता हूँ अगर आपकी बली नहीं चड़ाई होती आप खंडित थे तो बली किस की चड़ती आपके अपने बीरबल की आपने तो मेरी जान बचा ली जहांपना आपका जितना शुक्रियादा करूं उतना कम होगा छोटी सी कहानी बहुत बड़ी बात सिखाती है जिन्दगी में हमेशा याद रखना जो होता है अच्छे के लिए होता है उस वक्त शायद हमें समझ में नहीं आता लेकिन कुछ सालों के बाद में अगर हम फिर से पीछे देखें तो हमें लगता है कि ठीक ही हुआ था आरजे कार्तिक बस यही काएगा उम्मीद रखिये होसला रखिये कर दिखाओ कुछ ऐसा कि दुनिया करना चाहे आपके जैसा हाईगाईज मेंना है आरजे कार्तिक एक छोटी सी कहानी यह कहानी एक अमीर महिला की जो साकेटरिस्ट के पास जाया करती थीम, रेगुलर जाया करती थीम सेशन के लिए जब भी सेशन होता था उसके बाद में जब बाहर निकलती थी थोड़ा सा रिलाक्स फील करती थी लेकिन हफते दस दिन में फिर से उनको लगता था तनाव महसूस होता था फिर से वो सैकेटरिस्ट के पास जाती थी एक दिन वो अपना सेशन खत्म करके जाने ही वाली थी कि उन्होंने अपने सैकेटरिस्ट से पूछा कि सर एक बात बताईए मेरे पास इतना पैसा है मैं इतनी अमीर हूँ फिर भी मैं खुश क्यों नहीं हूँ फिर भी मुझे दस दिन में आठ दिन में आपके पास सेशन के लिए क्यों आना पड़ता है तो जो सैकेटरिस्ट थे उन्होंने कहा कि मैं आप फिर से बैठिये आदे घंटे का वक्त और लगेगा एक छोटी सी कहानी आपको और सुनाऊंगा और ये कहानी मैं नहीं सुनाऊंगा ये कहानी सुनाने के लिए मैं बुलाता हूँ किसी को सैकेटरिस्ट ने आवाज लगाई उनके घर में जो काम करने वाली अम्मा थी वो आई और आकर के नमस्ते करने लगे साकेटिस ने कहा कि मैम अब आप कहानी सुनेंगे लेकिन ये कहानी अम्मा की होगी अम्मा से कहा कि अम्मा बैठिये अम्मा ने चेर लियो बैठ गई और सैकेटरिस ने कहा कि अम्मा बताईए, इन मैम को बताईए कि आपकी जिन्दगी में क्या हुआ था और आज आप यहां तक कैसे पहुँची है अम्मा ने अपनी कहानी सुनाना शुरू किया, अम्मा ने कहा कि मैम मेरी लाइफ में सब कुछ बुरा हुआ है मेरा पती शराभ पी करके घर आता था, मार पीट करता था, उसको कई बार समझाने कि उसकी शराभ छुडवाने की कोशिच की लेकिन कुछ नहीं हो पाया एक दिन ज्यादा शराब पीने की वज़े से वो बीमार पड़ गए, उनका इलाज चला, उनके इलाज के लिए पैसे की जरूरत थी, मैंने घर गर जाकर के काम करना शुरू किया, लेकिन वो बच नहीं पाए, उनकी मृत्ची हो गई, उनकी जाने के बाद मेरे परिवार में म पूरा साथ देने की, लेकिन एक दिन जब वो स्कूल से घर आ रहा था, तो किसी गाड़ी ने उसे टकर मार दी, और उसकी भी मृत्य हो गई, उसकी भी डथ हो गई, उसके भी चले जाने के बाद मैं दुनिया में अकेली पड़ गई, मुझे समझ नहीं आया कि मेरी पैसों की जरुत थी, मैंने काम करना जारी रखा, अलग-अलग घर जाती थी, खाना बनाती थी, बरतन माचती थी, साफ सफाई करती थी, मुझे समझ नहीं आ रहा था कि जंदगी में हो क्या रहा है, एक दिन बारिश हो रही थी, मैं अपने घर की तरफ आ रही थी, मैंने देखा कि उसे भूक लगी है, दूध गर्म करके उसके सामने मैंने रख दिया, वो बच्चा फटा-फट से सारा दूध चट कर गया, यह देख करके पता नहीं क्यों अचानक से मेरे चेहरे पर मुसकान आ गई, और जैसी मेरे चेहरे पर मुसकान आई, मुझे याद आया कि कई सालों में पहली बार हसी थी, मुझे लगा कि एक बिल्ली के बच्चे की मदद करने पर मैं इतना मुस्कुरा सकती हूं, इतना खुश हो सकती हूं, तो अगर मैं इनसानों की मदद करना शुरू करूंगी, तो मेरी जिन्दगी का मतलब बदल जाएगा, मेरे होने का शुरू किया एक बार एक वक्ति बीमार था उन के निए दवाई ले कर के आ गई एक बार एक भाई साथ बीमार थे हॉस्पिटिल में थे उन के लिए खाना बना कर के वहां तक पहुंचा दिया छोटे छोटे जो डॉजस होते हैं उनके लिए मैं बिस्किट का पैकiट करिबती उ उन तक पहुंचाती हूं निर भूकोंको खाना खिलाती हूं कई बार मुझे ऐसे बच्छे मिलते हैं जिनको पढ़ाने के लिए पैसी की जरुत होती है मेरे पास जितना बन पाता है 100 रुपे, 200 रुपे उन तक पहुँचाती हूँ उनकी मदद करती हूँ मुझे बड़ा अच्छा लगता है और साहब के आँ जब से काम कर रही हूँ तब से तो मेरी तनख्वा भी बढ़ गई है साइकेटरिस ने जब ये पूरी कहानी अम्मा ने सुना ली उसके बाद में उन अमीर महिला से कहा कि मैम शायद अब आप समझी होंगी जीने का मतलब क्या है असली खुशी क्या है रियल हैपिनिस क्या है जिन्दगी में सबसे बड़ी खुशी है आप किसी की मदद करेंगा और आपको जो सुकून मिलेगा उससे बड़ी खुशी इस दुनिया में कभी भी आपको पैसे से भी नहीं मिल सकती छोटी जिकानी बहुत बड़ी बात सिकाती है बाटनी है तो मुसकान बाटी है ग्यान सभी के पास है अपनों के प्यार के साथ उपर वाले के आशिरवाद के साथ अपने होसले के साथ कर दिखाओ कुछ ऐसा कि दुनिया करना चाहे आपके जैसे किसी ने बड़े कमाल की बात कही है कि ज़रा समहल कर चलें क्योंकि तारीफों के पुल के नीचे मतलब की नदी बहती है आता है तो खुश हो करके जाता है आसपास के राजाओं को लगता था कि इस बंदे की कभी न कभी किसी ऐसे विक्ति से जरूर मुलाकात होगी जो दुखी था और दुखी ही रहेगा और एक दिन ये बात सच हो गई राजा अपने कुछ सेनिकों के साथ में ब्रह्मन पर निकला हुआ था अपने राज्ज में जो भी उससे मिल रहा था उसको कुछ नकुछ दे रहा था शर्फी दे रहा था उनकी मदद कर रहा था पैसा दे रहा था राजा एक बार फिर से अपना दर्बार राजी के बीचों बीच लगा चुका था तब ही राजा की नजर पड़ी एक भिकारी पर एक दुखी इनसान पर उसको लगा कि उसके राजी में ये सबसे ज़्यादा दुखी इनसान कौन है ये छूट कैसे गया इसका उध्धार कैसे नहीः उसँड़ा इससे जाए जाओ उस बीचारी को बिला कर लओ बीचारी आया और जैसी राजा के पास आया राजा ने उससे उसका हाल पूछा और उसको एक सोने का सिक्धा दे दिया अब राजा के मन में चलने लगा कि जब मैंने से एक सोने का सिक्का दे ही दिया है तो इसकी जिन्दगी में अब कुछ न कुछ तो बदल जाएगा ये भिकारी अगर इस सोने के सिक्के का सही इस्तिमाल कर लेगा कुई व्यापार शुरू कर देगा तो इसकी जंदगी समढ जाएगी राजा ने यही सोच करके उस सोने का सिक्का भिकारी को दे दिया भिकारी बड़ा खुश हुआ उसने जंदगी में पहली बार सोने का सिक्का देखा था बिकारी खुशी के मारे जुमता हुआ नाशता हुआ जा रहा था राजा इस अब देख रहा था बिकारी फिर से जाकर के वहीं बैट गया जहां बैठा हुआ था नाली के पास उस सिक्के को उचानने लगा और उस सिक्का गलती से नाली में गर गया अब वो भिकारी उस सिक्के को ढूंडने लगा उसने पूरी कोशिश कर ली लेकिन वो सिक्का नहीं मिला राजा ये सब देख रहा था और राजा को लग रहा था कि ये सबसे बुरा हुआ उस भिकारी की मदद करने का मौका मुझे उपर वाले ने दिया था ने उसकी मदद भी की लेकिन उसकी गलती से सोने का सिक्का कुम हो गया फिर राजा को लगा कि क्यों ना इसकी एक बार फिर से मदद की जाए सैनिकों को भीजा और फिर से उसे बलाया और भिकारी को एक और सोने का सिक्का दिया भिकारी फिर से खुषी से नाचतावा जुमतावा गया खुशो करके गया और वहां नाली के पास जाकर बैठा और फिर से वो आला सोनी का सिक्का जो गर गया था उसे ढोलने लगा यहाँ यह पिर सब देख रहाँ था और सोच रहा था फिर से भिकारी को बुलाया, एक और सोने का सिक्का दिया भिकारी फिर से खुश हुआ, खुशी से नाचता हुआ, वहीं जाकर के बैट गया और फिर से नाली में जो सिक्का सबसे पहले गिरा था, उसे ढोड़ने लग गया राजा को समझ नहीं आ रहा था कि चल क्या रहा है ये भिकारी कर क्या रहा है एक बार फिर से सैनिकों को भीज करके उसे बुलाया रूसे कहा कि आप चाहते क्या है मुझे लगा था कि आपको दो सोने की सिक्कों की जरूत है मैंने आपको तीन सोने की सिक्के दिये एक नाली में गिर गया फिर भी आपके पास दो बाकी हैं आप इससे अपनी जंदगी समार सकते हैं भिकारी ने कहा कि नहीं साब मुझे तो वही वाला सोने का सिक्का चाहिए जो नाली में गिर गया था चोटी सी कहानी आपकी और हमारी कहानी मैं सबकी बात नहीं कर रहा लेकिन हम में से कुछ लोग ऐसे हैं जिनको बहुत सारे सोने के सिक्के उपर वाले ने दिये हैं लेकिन हम उसी सोने के सिक्के के चक्कर में पड़े हैं जो की नाली में गिर गया था हम अपने उसी पास्ट म उल्जे रहेंगे तो आज वर्तमान में जो खुशियां हैं जो प्रिजन मॉमेंट में आपको खुशी मिलिए उसको कभी जी नहीं पाएंगे जिन्दगी में असली खुशी वही है जो आज में हैं आज की खुशियों को चैरिश करना शुरू कीजिए उनके साथ जीना शुरू कीजिए आने वाला कल खुशियों से भरा होगा नाली में गिरे उस सिक्खे को भूल जाएए क्योंकि बहुत सारे सिक्खों की बरसाथ उपर वाला आपकी लाइफ में करने वाला है अर्जे करतिक बस यह कहेगा हमेशा पॉजिटिव रहे कर दिखाओ कुछ ऐसा कि दुनिया करना चाहे आपके जैसा किसी ने बड़े कमाल की बात कही है कि किस को क्या मिला उसका कोई हिसाब नहीं तेरे पास रूह नहीं मेरे पास लिबास नहीं हाई गाईज मेरे नाम है आर्जे कारतिक एक छोटी सी कहानी यह कहानी एक राजा की जो अपने राज्जे में बड़ा खुश था जिसको लगता था कि उसके पास में खुश हाल प्रजा है एक अच्छा परिवार है एक अच्छा सा राज्जे है उसे लगता था कि उसके पास में बहुत सारा पैसा है एक दिन अपने महल का दौरा कर रहा था उसने देखा कि एक नौकर जो की दीवार की साफ सफाई कर रहा था वो उससे ज़्यादा खुश था वो गाना गुन गुना रहा था मज़े में अपना काम कर रहा था राजा को यही बात बुरी लग गई उपने महल में वापस गया अपने कक्ष में गया जाकर कि उदास होकर कि बैठ गया राजी ने पूछा कि क्या बात हो गए आप उदास क्यों है तो राजा ने बताया कि एक नौकर जो कि छोटा सा काम कर रहा है उसे क्या पैसे मिलते होंगे इतनी कम तन खुआ में खुश है मैं राजा होकर कि कहीं बार चिंताएं ले लेता हूँ कहीं बार मुझे चिंता होती है कि राजी में कुछ गलत तो नहीं हो गया आसपड़ोस के राजाओं की चिंता ले लेता हूँ मुझे समझ में नहीं राए कि वो इतना खुश कैसे हो सकता है तो राजी ने कहा कि आप परिशान मत होईए उसे बस 99 के फेर में पढ़ने दीजिए सब कुछ ठीक हो जाएगा आपके चिंता दूर हो जाएगी राजा ने कहा कि 99 का फेर क्या है तो राणी ने कहा कि एक काम करते है आज रात में आप किसी को उस नौकर के घर के बाहर भीजेगा और उसके दर्वाजे के बाहर एक पोटली रखवा दीजेगा उस पोटली में 99 सोने के सिक्के रखवा दीजेगा राजा ने कहा कि ठीक है तुम जो कह रही हो ये करके देख लेते हैं राजा ने वही किया उस नौकर के घर के बाहर दर्वाजे पर एक पोटली रखी गई जिसमें 99 सोने के सिक्के थे नौकर जब अगली सुबह जगा उसकी वाइफ जब घर की साफसफाई कर रही थी उसने दर्वाजा खोला तो उसने देखा कि एक पोटली घर के बाहर रखी है वो पोटली अंदर लेकर के आई नौकर को जगा है कि हमारे घर के बाहर कोई पोटली रखकर के गया है नौकर ने वो पोटली खोली तो हैरान हो गया उसमें सोने की सिक्के थे वो गिन्ने लगाए एक, दो, तीन, पिचानवे, चियानवे, सत्यानवे, अठ्यानवे, निन्यानवे एक सिक्क का कम था नौकर अंदर तक खिल गया उससे समझने है कि क्या हुआ उसने अपनी पतनी से कहा कि रखने वाला सो सोने की सिक्कों की पोटली रखे गया होगा निन्न्नावे का कौन सा हिसाब है तो वो फटाफट से घर से भागा और अपने घर के असपास जितने रास्ते थे सारे चान मारे वो रास्ते ढूंता चला गया कि कहीं कोई सिक्का दिख जाए कहीं कोई सिक्का दिख जाए लेकिन कोई भी सोने का सिक्का नहीं दिखा उस पूग्रे दिन उसने अपने शहर के सारे रास्ते चान लिये लेकिन वो सोने का सिक्का नहीं मिला अगले दिन नौकरी पर वापस गया तो वहां उसको डांट पड़ी कि बिना बताया अपने छुटी कर ली पूरे दिन उदास रहा अगले पांच-साथ दिन तक उदासी से काम करता रहता था राजा एक दिन फिर से घुमने के लिए निकले अपने महल का दौरा कर रहे थे तो देखा कि वह नौकर बड़ी उदासी के साथ काम कर रहा है अपनी वाइफ के पास गया और जाकर कि बोलते हैं राणी को कि देखो मैंने आज फिर से उस नौकर को देखा आज वाकई में उदास था यह हुआ क्या तो राणी ने कहा कि अब वो उदास ही रहा करेगा आप उसको एक और सोने का सिक्का पहुँचा देना ताकि उसकी वो जो लालसा है वो जो चाहत है वो मिट जाए वो नहीं तो 99 के फेर में पड़ा पड़ा बरबाद हो जाएगा चोटी सी कहानी बहुत बड़ी बात सिकाती है हम सब भे 99 के फेर में हैं हमारे पास में काफी कुछ है जिसे हम इंजॉई नहीं करते हैं जिसके बारे में हम खुश नहीं होते हम सब उस एक सोने के सिक्के के पीछे पड़े होते हैं और भूल जाते हैं कि हमारी लाइफ में बहुत सारी खुशियां पहले से हैं, जो मिला है उसमें संतुष्ट होईए और आने वाले कल के लिए तैयारी कीजिए, सपने देखना बुरी बात नहीं है, सपने देखिए और उनके लिए मेहनत कीजिए, लेकिन जो आज में हैं, जो बड़े कमाल की बात कही है, कि बहुत गुरूर था छट को छट होने पर, एक मन्जिल और बनी और छट फर्श हो गई हाई गाईज, मेरा नाम है आरजे कार्टे की कहानी है, एक गरीब परिवार की, जो गाउं में रहा करता था, जिनके बच्चे के बड़े-बड़े सपने थे, इस परिवार में जो बच्चा था, वो बड़ा होकर के एंजिनिर बनना चाहता था, वो एंजिनिरिंग की टाइम जॉब करूँगा, पैसे कमाऊंगा, उसी पैसे से पनी फीज भर दूँगा, आप पर कोई लोड नहीं आएगा, बस मुझे मौका दीजी, मुम्मी आपपा इसकी जिद के आगे हार गए, इसे शेहर बेज़ दिया, यहां आ करके ये बास्केट बॉल कोर्ट में करके बास्केट बॉल खेल थे, कई बार इसका मन होता था, सपने तो देखता ही था, इसका मन होता था कि बास्केट बॉल क्हेलूँ, एक बार इसने वहां जो बच्छे खेल रहunta थे उन से कहा कि भई आगर आप एक बर मौका दें तो मैं भी खेलना चाहूंगा, उन्होंने इसकी हंसी उड़ा दी और इसे डाट करके भगा दिया एक दिन ये रोजाना की तरहे महां साफसफाई करने के लिए पहुंचा हुआ था पत्ते उठा रहा था जाडू लगा रहा था तब इसने देखा कि वहाँ पर वो बच्चे तो खेली रहे थे एक करनिया भी आकर के बैठी हुई थी एक लड़की वहां पर आई हुई थी जो लड़की खेल रहे थे उनमेंसे किसी की गर्ल्फरिंट थी उन लड़कों ने देखा कि ये साफसफाई वाला लड़का आज फिर से आया है उनने इसको बुलाया और उनमेंसे एक जिसकी की वो गर्ल्फरिंट थी उसने अपनी गर्ल्फरिंट को दिखाने के लिए टशन दिखाते वे इस लड़के को ड़नाटना शुरू किया कि धंक से सफाई करो और सुनो एक काम करते हैं तुम रोज कहते हैं नो बास्केट बॉल खेलनी है आज आओ तुम बास्केट करके दिखा दो इस लड़के को समझ में आया कि यह क्या हो रहा है मतलब जो रोज भगा देते हैं खेलनी नहीं देते हैं आज वो खुद खेलने के लिए बुला रहे है लड़का कोट में पहुँचा और इसने का कि ठीक है भईया मैं कोशिश करके देखता हूँ मैंने आज तक तो खेला नहीं मुझे पता नहीं बस आपको खेलते वे देखता था उसी से शायद कुछ बात बन जाए इस लड़के ने बास्केट करने की कोशिश की लेकिन बॉल कभी धर जाती, कभी उधर जाती, निशाने पढ़ने ही जा रही थी उस सारे लड़के हंसी उड़ाने लगे इस लड़के उस समझ नहीं आरा थे कि क्या हो रहा है, मेरा तो मजाग बन रहा है ये फिर से उन बच्चों के पास गया जाकर की बुला कि भईया एक मौका दीजे, बस मुझे आदे घंटे का टाइम दीजे आप जो बोलेंगे, जहां से बोलेंगे, वहां से बास्केट करके दिखाऊंगा उन लड़कों को लगा कि अब तो चैलेंज दे रहा है, मतलब ये साफ सफाई करने वाला लड़का हमें चैलेंज दे रहा है उन्होंने का ठीक है, तो आदा घंटा ले, उसके बाद में हम जहां से बोलेंगे, वहां से बास्केट करके दिखाना इस लड़के ने का कि ठीक है भेया, या आदे घंटे के टाइम में फटा फट से उस बास्केट बॉल कोर्ट का जो आफिस था, वहां पहुंचा, इंच टे पले करके आया इसने जहां खड़ा था, वहां से उस पॉल की डिस्टन्स मेजर की, उसके बाद में जो पॉल था, जहां पर बास्केट लगी थी, उसकी डिस्टन्स मेजर की, आईटी की पढ़ाई कर रहा था, फॉमिलाज लगना शुरू किया, इससे समझ में आगया कि कौन सा इंगल वहां से इसने बास्केट करके दिखा दी, इसने अपना दिमाग लगाया, खुद को कमजोर नहीं समझा, और उन अमीर बच्चों के सामने साबित कर दिया, कि ताकत काबिलियत हर किसी में होती है, छोटी सी कहानी बहुत बड़ी बात सिखाती है, जिन्दगी में कभी भी ख खुद को कमजोर मत समझना, प्रैक्टिकल लाइफ में देखना, आपके पास में भी टैलेंट है, आपके पास में भी ख्शमता है, जिन्दगी में आगे बढ़ने की, अगर आपको लगता है कि आप जिन्दगी में थोड़ा सा पीछे चल रहे हैं, आपके सपने पूरे नह आपके जैसा